शुरू शुरू में महिलाओं ने रोज़गार के अवसर बढ़ाने के लिए कुछ मामूली सी मांग की और मांग करके उसने पारिवारिक जीवन में भी बराबरी की मांग उठाई और इस तरह के आंदोलन को नारीवादी आंदोलन कहा जाता है। अर्थात जो आंदोलन पुरुषों और स्त्रियों को बराबरी का दर्जा दिलाने के लिए किया गया, उसे नारीवादी आंदोलन कहा जाता है। जो व्यक्ति नारियों को पुरुषों के समान हक दिलाने, दर्जा दिलाने की इच्छा रखता है तो उसे नारीवादी कहा जाता है। अब लैंगिक विभाजन जो है वो उस आधार पर राजनीतिक गोलबंदी शुरू हुई और जब राजनीतिक गोलबंदी शुरू हुई तो जा कर के सार्वजनिक जीवन में भी औरतों का प्रवेश शुरू हुआ। शुरू शुरू में जैसा कि आप सभी ने जाना कि ये आंदोलन जो हुए, नारीवादी आंदोलन जो हुए, वो व्यक्तिगत और पारिवारिक जीवन में बराबरी के लिए हुए। लेकिन जब लैंगिक विभाजन का राजनीति में भी अभिव्यक्ति होना शुरू हुआ तो सार्वजनिक जीवन में भी औरतों की स्थिति अच्छी हुई। और यही कारण है कि आज महिलाएँ वैज्ञानिक, डॉक्टर, इंजीनियर, मैनेजर, कॉलेज और विश्वविद्यालय जैसे शिक्षक के पेशों में आ रही है, जबकि इन कामों के लिए पहले महिलाओं को लायक नहीं माना जाता था। लेकिन कुछ हिस्से हैं, कुछ देश के देश हैं जहाँ सार्वजनिक जीवन में भी महिलाओं की स्थिति बहुत ही अच्छी है। खास करके हम बात करें यूरोपीय देशों की और स्वीडन, नॉर्वे की, तो यहाँ अब दिया गया है कि खुद करें खुद सीखे। एक सर्वेक्षण दिया गया है और उस सर्वेक्षण से यह पता चला है कि महिलाएँ जो है साढ़े सात घंटे से ज़्यादा काम करती है, जबकि पुरुष साढ़े छः घंटे ही काम करते हैं।
लेकिन इनके बावजूद भी महिलाओं के काम को ज़्यादातर महत्व नहीं दिया जाता है। ज़्यादातर महत्व किन के कामों को दिया जाता है? पुरुषों के कामों को दिया जाता है। इसका क्या रीज़न है कि बहुत से काम महिलाएँ करती हैं जो अप्रत्यक्ष रूप से आमदनी का ज़रिया होती है, यानी डायरेक्ट उसका पैसा उन्हें न मिल करके किसी दूसरे तरीके से या किसी अन्य साधन को प्राप्त कर लेती है, जिसकी वजह से उसका पैसा नहीं दिखता है। जबकि पुरुषों के द्वारा जो काम किया जाता है उसका पैसा मिलता है। इसलिए आमदनी उसकी दिखती है पुरुषों की और महिलाओं की आमदनी नहीं दिखती है, इसलिए महिलाओं के काम को ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाता है। लेकिन महिलाएँ जो है, ये एक आंकड़े के अनुसार देखा गया है तो पता चला है कि महिलाएँ जो है पुरुषों से औसतन एक घंटा ज़्यादा काम करती है। तो यहाँ एक चार्ट दिया गया है और गतिविधियाँ हैं और उसका टाइम नोट डाउन किया गया है कि पुरुष कितने ज़्यादा कितने देर तक टाइम स्पेंड करते हैं और महिलाएँ इन कामों को करने में कितना समय स्पेंड करती है। और इससे ये पता चला है कि पुरुषों से एक घंटे अधिक महिलाएँ काम करती है। नेक्स्ट नीचे कह रहा है कि आप इस सर्वेक्षण का उपयोग अपने घर में भी कर सकते हैं। आप भी एक घंटे एक सप्ताह का एक सर्वेक्षण कीजिए और उस सर्वेक्षण में आप पुरुषों और महिलाओं के कामों को देखिए। जैसे आमदनी वाले काम, यानी वे काम नोट डाउन कीजिए कि कितना समय खर्च करते हैं पुरुष और महिलाएँ, जिनसे उनको डायरेक्ट पेमेंट मिलता है, यानी डायरेक्ट पैसा मिलता है। तो आमदनी वाले कामों को आप नोट डाउन कीजिए, उसके समय को लिखिए कि किस दिन पुरुष ने कितना ज़्यादा टाइम खर्च किया और महिला ने कितना ज़्यादा टाइम खर्च किया आमदनी वाले काम को करने में। ठीक उसके बाद है घरेलू काम, यानी घर वाले काम जैसे कपड़ा धोना, बर्तन पोछा करना, ये सब। और नेक्स्ट जो है वगैरह, यानी अन्य काम जैसे पढ़ना, गपशप करना, शरीर की साफ सफाई करना, इन कामों को यानी तीन श्रेणी बना लें और तीन श्रेणी में पुरुषों के द्वारा खर्च किए गए टाइम और महिलाओं के द्वारा खर्च किए गए टाइम को आप उसमें नोट कीजिए। नोट करने के बाद आप उसे जोड़ लीजिए, जोड़ करके सात से भाग दे दीजिए और सात से जब भाग दीजिएगा तो आपको मालूम चलेगा कि औसत क्या है, यानी पुरुष कितने ज़्यादा देर तक टाइम खर्च कर रहा है इन कामों को करने में और महिला कितने देर तक टाइम खर्च कर रही है इन कामों को करने में।
उसके बाद आपको मालूम चल जाएगा कि कौन ज़्यादा देर तक काम कर रहा है। तो यहाँ कह रहा है कि क्या आपके परिवार में भी ये देखा जाएगा कि महिलाएँ पुरुषों से ज़्यादा काम करती है? तो निश्चित तौर पर हाँ ही जवाब होगा। अब यहाँ है कि इतना सब होने के बावजूद भी महिलाओं के साथ भेदभाव होता है, महिलाओं को उनके कामों को ज़्यादा वैल्यू नहीं दिया जाता है। आखिर इसके पीछे क्या रीज़न है? महिलाओं की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है। यानी देखा जाए कि महिलाओं की स्थिति जो है पुरुषों से काफ़ी हम कह सकते हैं कि ख़राब है। इसका रीज़न क्या है? तो इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि आज भी हमारा समाज जो है पितृ प्रधान समाज है, यानी पुरुषों को ज़्यादा महत्व देता है किसी काम को करने के लिए, या हम कह सकते हैं सार्वजनिक जीवन में ज़्यादातर पुरुषों को ही वैल्यू दिया जाता है। और किस तरीके से, तो आप आज देख सकते हैं कि आज भी महिलाओं में साक्षरता की दर चौवन फीसदी है, जबकि पुरुष जो है छिहत्तर फीसदी साक्षर हैं। और इसमें भी अगर देखा जाए कि चौवन फीसदी जो महिलाएँ हैं जो साक्षर हैं, उनमें अगर उच्च शिक्षा की बात किया जाए, हायर एजुकेशन की बात की जाए, तो बहुत कम ही है जो हायर एजुकेशन को प्राप्त कर पाती है। लेकिन अगर हम स्कूली शिक्षा के परिणामों को गौर करें तो हम यह प्राप्त करते हैं कि महिलाएँ जो है पुरुषों से ज़्यादा अच्छा करती है, या अच्छा नहीं करे तो लड़कों से कमतर तो नहीं करती है, यानी लड़कों से बेहतर करती है या लड़कों के अनुसार करती है। लेकिन अगर हम बात किया जाए हायर एजुकेशन की, आगे की पढ़ाई की बात की जाए, तो उसके लिए रास्ते बंद हो जाते हैं। इसके सबसे बड़ा रीज़न ये है कि माता-पिता लड़के और लड़की दोनों पर बराबर खर्च नहीं करते हैं, बराबर खर्च न करके लड़की पे कम खर्च करते हैं, या ऐसे वो सब्जेक्ट लेने को बोल देते हैं जिसमें खर्चे कम हो, और जबकि वही लड़कों पर वो ज़्यादातर पैसे खर्च करना पसंद करते हैं। दूसरी चीज़ है कि जब हायर एजुकेशन नहीं होता है तो हायर एजुकेशन न होने की वजह से ऊँचे तनख्वाह और ऊँचे पद पर महिलाएँ नहीं पहुँच पाती है, और ऊँचे पद पर नहीं पहुँच पाने की वजह से ही उनकी स्थिति में क्या है, बहुत ही हम कह सकते हैं कि गिरावट है। ऊँचे पदों पर पहुँच जाने से, सम्मान वाले पदों पर पहुँच जाने से, ज़्यादा आमदनी वाले कामों को करने में। उसके बाद है क्या आप इस मानचित्र में अपने ज़िले को पहचान सकते हैं? इस ज़िले में स्त्री पुरुष का अनुपात कितना है? आप इस अनुपात को अलग रंगों से अंकित जिलों से कितना कम या ज़्यादा पाते हैं? उन प्रांतों की पहचान करें जहां बाल लिंग अनुपात 850 से कम है। करें अगले पृष्ठ पर दिए गए पोस्टर से इस नक्शे की तुलना करें। ये दोनों किस तरह हमें एक ही मुद्दे के बारे में अलग अलग ढंग से बताते हैं। तो यहाँ आप देख लें, प्यारा भारत है हमारा। इसमें आप देख सकते हैं जो रेड कलर से इंगित किया गया है, जो यहाँ आप देख सकते हैं रेड कलर से इंगित किया गया है, ये वैसे स्थान है जिन्हा लड़कियों की संख्या एक हज़ार पुरुषों पे कितने हैं, आठ सौ है। उसके बाद आप चले आए थोड़ा सा भगवा कलर में आप देख सकते हैं, तो ये 800 से लेकर के आठ सौ उनचास है। उसके बाद थोड़ा पीला है, उसको है 850 से आठ सौ निन्यानवे, और फिर उसके बाद 900 से नौ सौ उनचास, और उसके बाद 950 और उससे ज़्यादा। और वाइट में उस जगह को दर्शाया गया है जहाँ के आंकड़े उपलब्ध नहीं है। तो यहाँ कह रहा है कि क्या आप अपने ज़िला को देख सकते हैं और जान सकते हैं। तो ये हमारा प्यारा बिहार हुआ। अब इसमें आप जो देख रहे हैं ये बिहार है, और बिहार में आप देख सकते हैं कि लिंग अनुपात जो है किस औसत का है। तो हम कह सकते हैं लिंग अनुपात जो है बिहार के कुछ ज़िले जो है वो वहाँ अच्छे हैं, 900 से अधिक है, तो कुछ ज़िले हैं जहाँ 900 से कम की जनसंख्या देखने को मिल रही है। अब यहाँ जो है कह रहा है कि बहुत से ऐसे चार राज्य थे जहाँ प्रति हज़ार पुरुषों की संख्या से 800 से भी कम थी, यानी एक हज़ार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या 800 से कम थी, जैसे पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और गुजरात। और ये स्थिति बड़ा गंभीर है।
इन राज्यों में बाल लिंग अनुपात तेज़ी से घटा है। इन राज्यों में प्रति हज़ार बालकों पर बालिकाओं की संख्या 800 से कम है। प्रति हज़ार लड़कों पर 9 से 50 से अधिक लड़कियों की संख्या वाले जिलों को उन्नीस सौ इक्यानवे के मुकाबले 2001 में और कम हो गई है। यानी दिन प्रतिदिन स्त्रियों की जनसंख्या जो है वो घटती जा रही है। नेक्स्ट है कि मजदूरी में समान काम के लिए समान वेतन नहीं मिलता है, यानी समान टाइम खर्च करती हैं, समान काम को करती हैं, लेकिन उसके बावजूद भी महिलाओं को पुरुषों के बराबर पैसे नहीं मिलते हैं, चाहे वो खेल कूद हो, फिल्म हो, कल कारखाने हो, खेत खलियान हो, इनमें महिलाएँ पुरुषों के समान काम करती है, लेकिन उन लोगों को मजदूरी पुरुषों के समान नहीं दिया जाता है। तो ये भी एक बहुत ही बड़ा हम कह सकते हैं कि लिंग आधारित भेदभाव है। इसके अलावा सबसे खतरनाक जो हालात है, जो अभी हम लोगों ने बात किया कि लिंग अनुपात जो है दिन प्रतिदिन घटते जा रहा है, तो इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि सिर्फ माँ बाप जो है वो लड़के की चाह रखते हैं, यानी लड़की को जन्म होने से पहले ही गर्भपात करा लिया जाता है और ऐसी मानसिकता वाले लोगों की वजह से ही लिंग अनुपात जो है बढ़ रहा है। जो अगर बात करें यहाँ देश की, तो देश में नौ सौ उन्नीस जो है एक हज़ार लड़कों पर लड़कियाँ रह गई है। और नेक्स्ट आगे कह रहा है कि साथ में जो नक्शे हम लोगों ने देखा, मानचित्र देखा, उसमें तो कई ऐसे जगह थे जहाँ 850 से लेके 800 तक लिंग अनुपात आ गया है। तो ऐसी स्थिति में हम कह सकते हैं कि महिलाओं के साथ पुरुषों के द्वारा भेदभाव किए जाते हैं। और सबसे हम कह सकते हैं कि सोचनीय बात यह है कि महिलाओं के उत्पीड़न और शोषण की खबरें हम लोग रोज़ अखबारों में, टीवी चैनलों में, सोशल मीडिया के माध्यम से देखते हैं। शहरी इलाकों की अगर बात करें तो शहरी इलाकों में तो महिलाएँ और असुरक्षित अपने आप को महसूस करती है। वे घर में भी सुरक्षित नहीं है क्योंकि उन्हें घर में मारपीट किया जाता है, घरेलू हिंसा झेलनी पड़ती है। घरेलू हिंसा क्या है? घर के सदस्यों के द्वारा या उसके पति के द्वारा उसे बेवजह या गलत आरोप लगा करके मारना पीटना घरेलू हिंसा कहलाता है। मानसिक तौर पर उसे उत्पीड़ित करना।
घरेलू हिंसा कहलाता है। आज के लिए इतना ही। पढ़ते रहिए, सीखते रहिए। धन्यवाद।